नमस्ते बच्चों, आज हम हिंदी सुलभ भारती सातवीं कक्षा पाठ क्रमांक तीन dadi maa ka parivaar इस पाठ का अध्ययन करेंगे। बच्चों, इस पाठ के लेखक रमाकांत कांत जी हैं, जिनका जन्म 25 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास खंडेला, उत्तर प्रदेश में हुआ है। इनकी प्रमुख रचनाएं एक तेरे बिना, सुनो कहानी, सरस बाल कथाएं आदि हैं। बच्चों, रमाकांत कांत जी की रचनाएं सुप्रतिष्ठित बाल पत्रिकाओं में प्रकाशित हुई हैं। प्रस्तुत कहानी में लेखक ने यह बताया है कि संकट के समय शांति, एकाग्रता, धैर्य और एकता के साथ कार्य संपन्न करने चाहिए। अब हम अपने पाठ पर चलते हैं। एक छोटे से घर में दादी माँ रहती थी। यूँ तो वह निपट अकेली थी, फिर भी घर आबाद था उनका। बच्चों, दादी माँ एक छोटे से घर में रहती थी। वह अकेली थी, फिर भी उसका घर आबाद था। बच्चों, हम शब्दों पर भी ध्यान देते चलेंगे। कठिन शब्द पर निपट यानी केवल, मात्र यानी केवल दादी माँ। आबाद, आबाद यानी भरा पूरा परिवार। बुहारना, बुहारना यानी साफ सुथरा करना, स्वच्छ करना। इस तरह ये हमारे शब्दार्थ भी हैं जिस पे हम ध्यान देते साथ में चलेंगे। आपको पता है, रोज सुबह दादी माँ उठती, घर बुहारती, संवारती, आंगन में आसन धरती, खाना बनाती, खाती, परिजनों से बतियाती, रात होती सो जाती। अर्थात बच्चों, दादी माँ का नित्य नियम ये काम होता था कि वह घर को बुहारती, बुहारती यानी साफ सुथरा करना, स्वच्छ करना, संवारती सजाना यानी घर के घर को जो है साफ सुथरा करती, सजाती, संवारती। साथ ही साथ जो आंगन था वहाँ पर आसन धरती। आसन यानी जो हम जिस पर हम बैठते हैं, चाहे कुर्सी हो, चटाई हो, जिस पर हम बैठते हैं वो हमारा आसन हुआ। धरती और खाना बनाती, खाना बनाती यानी खाना बनाने का भी काम दादी माँ स्वयं करती और अपने परिजनों से बतियाती यानी जो परिवार के लोग थे, जो परिजन थे, उनसे बातें करती। और इस तरह जब रात हो जाती तो दादी माँ सो जाती। इस तरह यह दादी माँ का नित्य नियम का काम होता था।
इस तरह दादी माँ के दिन बड़े ही मज़े से गुजर रहे थे बच्चों, और दादी माँ के परिवारजन भी फल फूल रहे थे। dadi maa ka parivaar, अर्थात अब हम दादी माँ के परिवार की कहानी सुनेंगे। दादी माँ थी बड़ी समझदार और सयानी। समझदार सयानी यानी बहुत होशियार, चालाक थी, चतुर थी दादी माँ। और अब हम उनके परिवार के बारे में जानेंगे। तो दादी माँ के साथ रहती थी दादी माँ की एक संगिया। कौन थी दादी माँ की संगिया और कहाँ रहती थी घर में? अब हम कहानी में आगे चलेंगे तो हमें समझ में आ जाएगा कि दादी माँ की संगिया कौन थी। संगिया यानी मित्र, दोस्त, जो दादी माँ के साथ घर में रहती थी। घर के आंगन में बरगद का पेड़ था, उस पर घोंसला बना था। घोंसले में रहती थी चिड़िया। अर्थात दादी माँ के घर में जो आंगन था उस आंगन में एक बरगद का पेड़ था और बरगद के पेड़ पर घोंसला बना हुआ था। आपको ध्यान आया बच्चों, घोंसला कौन बनाते हैं? पक्षी। घोंसला जो है कौन बनाते हैं? पक्षी घोंसला बनाते हैं। तो दादी माँ के आंगन में एक चिड़िया ने जो है घोंसला बनाया हुआ था। इस तरह चिड़िया का नाम था नीलू। सुबह उठ दादी आंगन बुहारती, नीलू फुदकती चिचियाती, दादी माँ से बतियाती। तो बच्चों, चिड़िया का नाम क्या था? नीलू, अर्थात नीलू चिड़िया। जब सुबह सुबह दादी माँ आंगन को बुहारती यानी साफ सुथरा करती, उसको सजाती, उस वक्त नीलू क्या कार्य करती यानी नीलू क्या काम करती? वह फुदकती, चिचियाती और दादी माँ से बातें करती। यानी नीलू चिड़िया जो है घर आंगन में फुदकती यानी नाचती, इधर उधर से नाचने का काम करती, इधर से उड़कर उधर बैठती, उधर से उड़कर इधर बैठती, यानी पूरे आंगन में वह फुदकने का काम करती और इस तरह वह दादी माँ से बातें भी करती। दादी माँ की एक संगिया हो गई नीलू चिड़िया, यानी एक साथी कौन हुई? नीलू चिड़िया। एक और थी दादी माँ की साथीन। कौन थी दादी माँ की साथीन? चिंकी चूहिया। कौन था बच्चों? चिंकी चूहिया दादी माँ की एक और साथीन थी। बच्चों, तो दादी माँ की ये दीन दुनिया हुई, यानी ये परिवारजन हुए, जिसमें एक नीलू चिड़िया हो गई और दूसरी चिंकी चूहिया हो गई, जो दादी माँ के साथ दादी माँ के घर में बड़े आराम से रहते थे। नीलू चिड़िया तो पेड़ पर, बरगद के पेड़ पर घोंसला बनाकर रहती और चिंकी चूहिया, चिंकी चूहिया पेड़ के नीचे बिल बनाकर रहती। और जब दादी माँ घर आंगन को बुहारती, सजाती, संवारती, तब चिंकी चूहिया पूरे घर में इधर से उधर तक दौड़ती, यानी दिन भर उसकी दौड़ लगती। इस प्रकार नीलू चिड़िया और चिंकी चूहिया के दिन बड़े मज़े से गुजर रहे थे।
अर्थात दादी माँ, चिड़िया और चूहिया, इनके दिन बड़े मज़े से गुजर रहे थे। वे सब यदि होती खुश, कौन कौन बच्चों? दादी माँ, चिड़िया और चूहिया जब खुश होती तो दादी माँ भी रहती खुश, यानी दादी माँ भी बहुत खुश रहती। जब चिंकी चुहिया और नीलू चिड़िया खुश रहती तो दादी माँ खुश हो जाती, और जब दादी माँ होती दुखी तो ये सब भी हो जाती दुखी, यानी इनको भी दुख होता कि दादी माँ आज दुखी है। इस तरह पूरा पर, पूरे परिवार के साथ दादी माँ अपने घर में रहती थी। ध्यान देना बच्चों, ठंडी के दिन थे। उन्हीं दिनों नीलू चिड़िया ने अंडे दिए, अर्थात ठंडी का मौसम चल रहा था और नीली नीलू चिड़िया ने क्या किया था? अंडे दिया था। उसमें से निकले दो बच्चे, यानी उस अंडे में से अंडे जब फूटे तो उसमें से निकले दो नन्हे नन्हे सुंदर सुंदर अच्छे अच्छे बच्चे। दादी माँ ने उन नन्हे नन्हे सुंदर बच्चों का नाम रखा टीनू मीनू, अर्थात उनका क्या नाम निकला? टीनू मीनू। और सबने मिलकर पाला पोसा, यानी दादी माँ, चिंकी चुहिया, नीलू चिड़िया, इन्होंने क्या किया? मिलजुल कर दोनों बच्चों का पालन पोषण किया। उसी समय चिंकी को दो बेटों के उपहार मिले। उपहार यानी भेंट, यानी चिंकी चुहिया ने भी क्या किया? दो बेटों को जन्म दिया। और दादी माँ ने उन दोनों बेटों का, यानी उन दोनों बच्चों का नाम क्या रखा? चुस्कू मुस्कू। ध्यान देना बच्चों, दोनों चिंकी के दोनों बेटों का नाम क्या हुआ? चुस्कू मुस्कू। चुस्कू मुस्कू थे बड़े भले, हाँ वो बहुत भोले थे, बहुत प्यारे थे, अच्छे लग रहे थे। तो दादी माँ उनका ख्याल रखती, उनसे मन बहलाती, स्नेह प्यार से वह दुलारती, यानी कि बच्चों का ख्याल कौन रखता? दादी माँ रखती। और जब दादी माँ का मन नहीं लगता तो वो कहाँ ध्यान देती है? बच्चों पर ध्यान देती। जिस तरह आपकी मम्मी आप पर ध्यान देती है ना, आपसे बहुत स्नेह और प्यार करती है ना, जब आप दुखी होते तो माँ भी आपकी दुखी हो जाती। उसी तरह दादी माँ भी उन चारों बच्चों का ध्यान रखती, उनसे स्नेह और प्यार से बातें करती, उनको दुलारती, पुचकारती। जब वो बच्चे रोने लगते तो उन्हें पुचकारती, यानी प्यार से बुलाती। इस तरह चारों बच्चे घर आंगन में दौड़ लगाते, यानी घर आंगन में खेलते रहते, नाचते, हंसते, गाते, खाते, यानी पूरा दिन उनका मजा मस्ती चलता रहता और पूरे घर में वह खेलते कूदते नाचते गाते। इस तरह बच्चों के दिन बड़े मज़े से गुजर रहे थे।
खेल खेल में वे लड़ भी पड़ते। दादी माँ उन्हें समझाती, कहती, मेरे बच्चों मत लड़ो, झगड़े टंटों में मत पड़ो, तनिक एकता का ध्यान धरो, सब मिलकर रहा करो। तभी कहते हैं एकता है जहाँ, खुशहाली है वहाँ। हाँ बच्चों, जब चारों बच्चे आंगन में घर में दौड़ते, इधर उधर से इधर उधर खेलते, उस समय अगर बच्चों में कुछ लड़ाई झगड़ा हो जाता तब दादी माँ उन्हें बड़े प्यार से समझाती, उन्हें कहती, बच्चों लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए, मारपीट नहीं करना चाहिए, हमें एक साथ मिलजुल कर रहना चाहिए। जो एक साथ मिलजुल कर रहते हैं उन्हें कभी कोई तकलीफ़ नहीं होती। इस तरह दादी माँ उन्हें बड़े प्यार से समझाती, उन्हें सीख देती कि एकता है जहाँ, खुशहाली है वहाँ। इस तरह दादी माँ उन्हें बड़े प्यार से समझाती। और यूं दिन कट रहे थे हंसी खुशी से, परिवार में सब रह रहे थे खुशी खुशी से। दादी माँ रोज उन्हें समझाती, एकता के लाभ गिनाती, यानी इस तरह उनके दिन मज़े से गुजर रहे थे और पूरा परिवार खुशी खुशी एक साथ रह रहा था। और दादी माँ का रोज काम क्या होता था, उन्हें समझाना और एकता के साथ उनको रहने की सीख देना। इस तरह एकता के साथ रहना, रहने की सीख उनको देती और एकता से क्या लाभ मिलते हैं ये दादी माँ बच्चों को समझाती। एक बार की बात है, अर्थात एक बार संकट आ गया, चिड़ियों में मातम छा गया। नीलू दाना चुगने चली गई, संग बच्चों को भी ले गई। अर्थात नीलू दाना चुगने जा रही थी और अपने साथ साथ अपने बच्चों को भी लेकर गई। नीलू के साथ अन्य चिड़े चिड़िया भी गए दाना चुगने के लिए। तो सारी चिड़ियाएं कहाँ गई बच्चों? खलिहान में दाना चुगने गई। सारी चिड़ियाएं खलिहान में दाना चुगने को गई। खलिहान, खलिहान अर्थात वो जगह जहाँ पर धान की कटाई होती है, जहाँ पे फसलों की कटाई होती है और कटाई करने के बाद रखा जाता है, उस जगह को कहते हैं खलिहान। जब सारी चिड़िया दाना चुग रही थी, अचानक मुनमुन को ध्यान आया। उसने सबको बतलाया, सासू माँ आने वाली है, घोंसले में कोई नहीं है, खाली है घर। जाने की उसने विदा ली सबसे, टाटा बाय बाय कर ली। अब वह उड़ने को हुई बेचारी उलझकर रह गई। अर्थात बच्चों, जब सारी चिड़िया दाना चुग रही थी तब अचानक से मुनमुन को ध्यान आया कि घोंसला खाली है और सासू माँ घर वापस आने वाली है। तब उसने सारी बाकी चिड़ियाओं से विदाई ली, सबको उसने टाटा बाय बाय कर लिया। और टाटा बाय बाय करने के बाद वह जैसे ही उड़ने के लिए तैयार हुई, उस वक्त उसको ऐसा लगा कि वह नीचे उलझ कर रह गई है। उलझ कर रह जाना बच्चों अर्थात जाल में फंस जाना।
जब मुनमुन को यह महसूस हुआ कि वह जाल में फंस चुकी है, तब वह जोर से चिल्लाई और चिल्लाकर बोली, अरे मैं फंस गई हूँ। और यह सुनकर नीलू ने, नीलू का ध्यान उसकी तरफ गया। किसकी तरफ? मुनमुन की तरफ गया। वहाँ पर जो दूसरी चिड़िया दाना चुग रही थी उनका ध्यान भी मुनमुन की आवाज़ की तरफ गया, अर्थात दूसरी चिड़ियों ने भी बात सुनी और नीलू उसके पास जाने के लिए तैयार हुई, लेकिन बेचारी वह भी उलझ कर रह गई थी, वह भी मुनमुन के पास नहीं जा सकी। इस तरह जब मुनमुन को देखा जाल में उलझा हुआ और नीलू भी बेचारी जाल में फंस चुकी थी, उलझ चुकी थी, तब वह बात को समझ पाई और वह समझकर उसने जोर से चिचियाकर चिल्लाकर बोला, अरे हम सब उलझ गए हैं, हम सब जाल में फंस चुके हैं। अर्थात बहेलिए ने जाल फैलाकर रखा था और उस जाल में हम सारे चिड़िया फंस चुकी हैं। बहुतेरे उन्होंने यत्न किए, निकल ना सके, उलझ गए। बहुतेरे, बहुतेरे यानी बहुत तरह से उन्होंने प्रयत्न किया, बहुत तरह से उन्होंने कोशिश किया उस जाल में से बाहर निकलने के लिए, लेकिन वो निकल ना सके क्योंकि वह जाल में बुरी तरह फंस चुके थे, उलझ चुके थे। इस तरह सारे चिड़े चिड़िया हुए उदास, खत्म हुई घर जाने की आस, सभी के हो रहे थे हाल बेहाल। हाँ बच्चों, सारे जो चिड़ियाएं थी वो उदास हो चुकी थी, उनकी घर जाने की जो एक आस थी वो ख़त्म हो रही थी। सबका हाल बेहाल था क्योंकि सब जो है जाल में बुरी तरह फंस चुके थे, उलझ चुके थे। अब उनके पास कोई आशा की किरण नहीं थी कि वह घर, उन्हें कोई उम्मीद नहीं था कि वो घर जा सकेंगी। इस तरह उनको अपने बच्चों का ख्याल आ रहा था, बुरी बातें सोचने लगे थे, सिसक सिसक कर रोने लगे थे, यानी वो रो रहे थे, सिसक रहे थे, उनकी रोने की आवाज़ शुरू हो गई थी। टीनू, मीनू, नीलू ये भी एकदम शांत थे, हालांकि चिंता थी, वे भी क्लांत थे, क्लांत यानी थक चुके थे कोशिश करते करते जाल से बाहर निकलने की, इस तरह वो थक चुके थे। फिर उनको दादी माँ की सीख याद आई, यानी उनको दादी माँ की सीख सुनाई दी और उन्होंने एकता की दुहाई दी। जब उन्हें दादी माँ की सीख याद आई तब उन्होंने सारी चिड़ियाओं से एकता की दुहाई दी, यानी एकता की बात बताई। जो मुनमुन थी उनकी हमजोली, उनको भी यह बात उन्होंने बताई।
एकता की बात सुनकर मुनमुन गुस्साई और गुस्से में तुनक कर बोली, हम में एकता है, हम लड़ नहीं रहे, हार गए हैं, जाल में फंसे हुए हैं, चाहे कितनी भी एकता रखो, क्या धरा है जब कुछ कर न सको। हाँ बच्चों, मुनमुन ने गुस्से में यही कहा कि हम लड़ नहीं रहे, हम झगड़ नहीं रहे, हम हार चुके हैं क्योंकि हम जाल में फंसे हुए हैं, हम एक दूसरे की मदद नहीं कर सकते, तो ऐसी एकता किस काम की कि हम एक दूसरों की मदद नहीं कर सकते, सारी एकता धरी की धरी रह जाएगी। तब टीनू ने समझाया और बोली, बस इतने में ही डर गई, हम जरूर जीत जाएंगे, एकता की ताकत जरूर दिखाएंगे। इस तरह टीनू ने सबको समझाया और एकता की बात बताई कि इतनी सी मुसीबत से हम डर नहीं सकते, हम जरूर जीतेंगे क्योंकि हमारे अंदर एकता है और एकता होने के कारण हमारी जीत अवश्य ही होगी। टीनू की बात सुनकर मुनमुन ने कहा, आखिर चाहते हो कैसी एकता, तनिक खोलो अपनी अक्ल का पत्ता। तब टीनू ने समझाई युक्ति और उसे मिल सकती है मुक्ति। इस तरह हाँ मुनमुन ने बोला कि तुम अपनी अक्ल का पत्ता खोलो और हमें समझाओ कि तुम कौन सा उपाय सोच रही हो। युक्ति यानी उपाय, तुम ऐसा कौन सा उपाय सोच रही हो कि हमें इससे मुक्ति मिल सकती है और कौन सी ऐसी योजना है जिस जो तुम्हारे मन में चल रही है और जिसके कारण सबकी भलाई हो सकती है। तब टीनू ने कहा, उसने कहा, मीनू कहेगी एक दो तीन चार, उड़ने को रहेंगे तैयार, हम एक साथ उड़ पड़ेंगे, एक ही दिशा में चलेंगे। अर्थात बच्चों, टीनू ने सबको समझाते हुए कहा कि मीनू सबको कहेगी एक दो तीन चार, और जब मीनू कहेगी एक दो तीन चार, सब तैयार रहेंगे उड़ने के लिए, सब अपने पंख फैलाएंगे और एक साथ आसमान में उड़ पड़ेंगे और एक ही दिशा में हम सब चलेंगे। इस तरह युक्ति जो है, इस तरह उपाय जो है टीनू ने सबको समझाया। जब टीनू ने युक्ति बताई, युक्ति यानी उपाय, जब टीनू ने उपाय बताया तो सारे होशियार हो गए, यानी सारी जो चिड़ियाएं थी सब होशियार हो गई और उड़ने को तैयार हो गई। और जैसे ही मीनू ने बोला एक दो तीन चार, तो सारी चिड़िया पंख फैलाकर, पंख पसार कर जाल सहित आसमान में उड़ लिए। इस तरह सारी चिड़ियाएं जाल सहित उड़ लिए।
और इस दृश्य को बहेलिया ठगा सा देखता रह गया, वो सोचता रह गया। ठगा सा यह एक मुहावरा है। अर्थात बच्चों, बहेलिया जो है वो इस दृश्य को देखता ही रह गया। वो आश्चर्यचकित हो गया कि पक्षियों ने यह क्या किया। क्या करता वह बेचारा, एकता के आगे था हारा। हाँ बच्चों, बहेलिया उस एक उनकी एकता के आगे हार चुका था। वह अब कुछ नहीं कर सकता था, वो चिड़ियों को पकड़ नहीं सकता था। उसके आग, उसकी अब एक भी नहीं चलती, क्योंकि सारी चिड़ियाएं जाल सहित आसमान में उड़ चुकी थी। जब जाल सहित सारी चिड़ियाएं उड़ चुकी तब टीनू मीनू ने उनको दादी माँ के घर सीधे लेकर आई। अर्थात सारे चिड़िया चिड़िया तनिक न सकुचे सीधे दादी माँ के घर पहुँच गए। अर्थात सारी चिड़ियाएं जाल सहित कहाँ पहुँचे? दादी माँ के घर पे पहुँच गए। और घर पर दादी माँ चिंतित मुंह लटकाए बैठी हुई थी। दादी माँ के मन में बुरे बुरे विचार आ रहे थे, बुरे ख्याल आ रहे थे कि टीनू मीनू अब तक क्यों नहीं आई, नीलू चिड़िया अब तक क्यों घर वापस नहीं आई। इस तरह बुरे विचार दादी माँ के मन में आ रहे थे। दादी माँ तो मुंह लटकाए बैठी थी और चिंकी के आंखों में आंसू थे। चुस्कू मुस्कू भी उदास थे। दादी माँ का चरखा शांत था, यानी दादी माँ का घर जो चरखा था वो भी शांत था। दादी का मन हाल बेहाल हो रहा था, वो भी कलान था, यानी वो भी सोच सोच कर परेशान हो रही थी। इस तरह पूरे घर का माहौल बिगड़ा हुआ था, दुखी था। घर का माहौल तो दुखी था। अचानक से कलरव हुआ आंगन में, सबने देखा आनन फानन में, चिचिया रहे थे पक्षी बहुत सारे, उसमें थे नीलू टीनू मीनू प्यारे। अर्थात जब जब दादी माँ दुखी थी, चिंकी चुस्कू मुस्कू सारे दुखी थे, उस वक्त आंगन में शोर हुआ। सारी चिड़ियाएं वहाँ पर बहुत सी चिड़ियाएं दिखाई दी जाल सहित। उसमें टीनू मीनू भी थे फंसे हुए, जाल में फंसे हुए वो भी दादी माँ के घर पहुँचे। जाल में फंसे सारी चिड़ियाओं का हाल विचित्र था। अनेक थे पर था उनमें एका, एक साथ आंगन में उतरे, मानो वे मित्र हो गहरे। चिंकी उधर पहुंची, दादी माँ ने की गर्दन ऊंची। खटिया पर बैठी थी वह भोली, देख उन्हें वह यूं बोली, बहुत देर से आई हो नीलू आज, खैरियत तो है, क्या हुआ था काज। अर्थात दादी माँ खटिए पे बैठी हुई थी और जैसे ही सारी चिड़ियाएं टीनू मीनू आंगन में पहुंचे, वो अलग अलग थे पर उनके अंदर एक एकता थी, जिसकी वजह से वो जाल सहित आंगन में पहुंचे थे। और दादी माँ ने उनसे पूछा कि सब कुछ खैरियत तो है, क्यों इतनी देर से आई हो।
दादी माँ की बातें सुनकर नीलू ने अपना सारा हाल सुनाया और दादी माँ को सारी बात, सारी घटना बता दी। कैसे कैसे पक्षियों ने, पक्षियों की टोली दादी माँ के आंगन पहुंची, यह सारी घटना नीलू ने दादी माँ को बताया। नीलू की बातें सुनकर दादी माँ हंसी और बोली, टीनू मीनू है समझदार, तभी तो किया खबरदार, जान तुम्हारी बच गई है, यही अच्छी बात हुई है। अर्थात बच्चों, दादी माँ हंसने लगी नीलू की बातें सुनकर। जब नीलू की बातें सुनकर दादी माँ हंसने लगी और हंसते हंसते बोली कि टीनू मीनू बहुत समझदार हैं, बहुत होशियार हैं और उनके कारण ही आज आप लोगों की जान बच गई है। उन्होंने जो उपाय बताया उसके कारण ही तुम लोग आज बचे हुए हो और यहाँ तक पहुँचे हो। सच है, जान हमारी बची पर अब भी है जाल में फंसी, तनिक हमें संभालो, इससे बाहर निकालो। अर्थात बच्चों, तब दादी माँ की बातें सुनने के बाद नीलू ने कहा, बात तो सच है, जान हमारी बच गई है, लेकिन अभी भी हम जाल में फंसे हुए हैं और इस जाल से हमें आपको निकालना है, हमें बाहर निकालो इस जाल से अभी भी, क्योंकि हम अभी भी जाल में फंसे हुए हैं। नीलू की बातें सुनकर दादी माँ मुस्काई और राज की बात उन्हें बताई। उंगली उठाकर बोली, काम करेगी एकता की गोली बच्चों, उसमें ही शक्ति है, वही बचने की युक्ति है, वह तुम्हें बचाएगी, जाल से मुक्त कराएगी। इसका मतलब बच्चों, दादी माँ नीलू की बातें सुनकर हंसने लगी और उन्हें राज की बात बताने लगी। राज की बात अर्थात बच्चों कि जिसमें एकता होती है, जहाँ एकता होती है वहाँ पर कभी हार नहीं होती, उनकी ज़रूर जीत होती है। तो एकता ही सबसे बड़ी शक्ति है और यही तुमको बचाकर यहाँ तक ले आई है, यही सबसे बड़ी युक्ति, युक्ति यानी उपाय है और तुम्हें यही जो है जाल से मुक्त भी कराएगी। दादी माँ की एकता वाली बातें सुनने के बाद नीलू बोली, मीठी बोली, हम एक हैं पर क्या करें, बच जाए कुछ ऐसा जतन करें। अर्थात कि नीलू ने समझाते हुए कहा, बड़े प्यार से कहा कि हम सब एक हैं, फिर भी हम फंसे हुए हैं, हम एक दूसरे की मदद नहीं कर सकते, तो कुछ ऐसा उपाय करिए कि हम इस जाल से मुक्त हो जाएं।
और इस तरह नीलू की बातें सुनकर दादी माँ ने फिर समझाया, फिर से एकता का पाठ पढ़ाया। वह बोली, एकता पक्षियों में ही नहीं औरों में भी होनी चाहिए। यही बात सदैव ध्यान में रखते हुए एक और एक ग्यारह होते हैं, एक और एक ग्यारह बच्चों, यह एक मुहावरा है। किसी तरह की तुम झिझक न करो, चिंकी से तनिक याचना करो, वह तुम्हें बंधन से मुक्त कराएगी, वह तुम्हें बचाएगी, जाल काट बाहर ले आएगी। इस तरह दादी माँ ने नीलू को समझाते हुए कहा कि तुम डरो मत, तुम चिंकी से ज़रा याचना करो यानी प्रार्थना करो और वह तुम्हें तुम्हारी मदद जरूर करेगी और जाल को काटकर तुम्हें मुक्त करेगी यानी जाल से बाहर ले आएगी। दादी माँ की इस तरह की बातें सुनकर टीनू मीनू बहुत खुश हो गए और वो खुशी खुशी कहने लगे, हम आज़ाद हो रहे हैं, आहा मौसी चुस्कू मुस्कू को बुलाओ, सब मिलकर हमें बचाओ। अर्थात वो इतने खुश हो गए कि उन्होंने चिंकी चुहिया से कहा कि मौसी अब चुस्कू मुस्कू को भी बुलाओ और सब मिलकर, सब जन मिलकर हम लोगों को इस जाल से मुक्त कराओ। ये बात नीलू ने कही, भेद किया किस ने नहीं, बात चिंकी के मन को भाई, दौड़ भाग झटपट आई। दादी यूं बोली, मिलकर रहो हम जोली, एक रहोगे तुम सब, हार नहीं मिलेगी तब। अर्थात बच्चों, नीलू ने चिंकी से याचना की, चिंकी से प्रार्थना की कि हमें जाल से मुक्त कराओ और यह बात सुनकर चिंकी खुश हो गई और वह दौड़ती हुई भागती हुई झटपट जाल के पास पहुंची, जाल को काटना शुरू किया और इस दृश्य को देखकर दादी माँ बोली, मिलकर रहो हम जोली, यानी तुम हम जोली की तरह मिलकर रहो और अगर तुम सब इसी तरह रहोगी तो कभी भी तुम्हारी हार नहीं होगी, तुम हमेशा जीत जाओगी। जब चिंकी दौड़ती भागती हुई जाल के पास पहुंची तो उसने जाल को काटना शुरू किया। जब चिंकी को जाल काटते हुए देखा तो चुस्कू मुस्कू भी वहां पहुंच गए और उन्होंने भी अपने पैने दांतों से जाल को काटना शुरू कर दिया। जब चिंकी, चुस्कू मुस्कू सब लोगों ने जाल को काटना शुरू किया तो पक्षी आज़ाद होने लगे, सारी चिड़ियाएं आज़ाद होने लगी। जब पक्षी आज़ाद होने लगे और वो चिल चिचियाने लगे, चिल्लाने लगे, दादी माँ से बातें करने लगे।
जब जाल से सारी चिड़ियाएं मुक्त हो गई तब वह दादी माँ से बातें करने लगी। टीनू मीनू चुस्कू मुस्कू खेलने लगे और सब प्रेम स्नेह के साथ रहने लगे। और दादी माँ की जो सीख थी वो रंग लाई और सबने एकता की दी दुहाई। सबने एक साथ मुंह खोला और मुंह खोलकर उन्होंने क्या कहा? अंत भला तो सब भला, यानी अंत अगर अच्छा हुआ तो सब अच्छा होता है। तो इसी तरह हमें इस पाठ से यह सीख मिलती है कि हमें एकता के साथ ही रहना चाहिए, हमें किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए। आपको कुछ नए शब्द दिए हैं, उसको आपको लिखना है, जैसे बुहारना, स्वच्छ करना, दीन दुनिया, संसार, खलिहान, कटी फसल रखने का स्थान, कलाम, थका हुआ, कलरव, पक्षियों की मधुर ध्वनि, आनन फानन में शीघ्रता से। इस तरह ये आपको लिखना है। अब हम अपने स्वाध्याय पर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक एक, एक दो वाक्य में उत्तर लिखो। नंबर एक, चिड़िया कहाँ रहती थी? नंबर दो, बहेलिया कब ठगा सा रह गया? नंबर तीन, दादी माँ सुबह उठकर क्या करती? नंबर चार, चुस्कू मुस्कू ने किससे जाल काटा? ये आपको चार प्रश्न दिए हैं, चारों प्रश्न के उत्तर आपको लिखने हैं और मैंने पाठ में इन्हें समझाया है। प्रश्न क्रमांक दो, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यहाँ पर मैंने आपको चार रिक्त स्थान दिया है और चारों रिक्त स्थान को मैंने पाठ में समझाया है। आप ध्यान से सुनेंगे तो आपको चारों रिक्त स्थान मिल जाएंगे। प्रश्न क्रमांक तीन, किसने किससे कहा? यहाँ पर आपको तीन किसने किससे कहा है। पहला, अरे हम सब उलझ गए हैं। दूसरा, हम आज़ाद हो रहे हैं, आहा। तीसरा, खैरियत तो है, क्या हुआ था काज। इस तरह मैंने आपको तीन किसने किससे कहा दिए हैं, आपको तीनों किसने किससे कहा लिखने हैं। प्रश्न क्रमांक चार, निम्नलिखित शब्दों के वचन बदलकर वाक्य में प्रयोग करके लिखिए। यहाँ पर मैंने कुछ आपको वचन बदलने के लिए दिया हुआ है और वचन बदलकर उन्हें वाक्यों में भी प्रयोग करना है, जैसे थैलियाँ, दीवार, वस्तुएं, बहू, पंखा, राजा, भेड़िया, रोटी। ये आपको वचन बदलना है और वाक्यों में प्रयोग भी करना है। आपको पता है बच्चों, वचन दो प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन। इसको बदलना भी है और वाक्यों में प्रयोग भी करना है।
प्रश्न क्रमांक पाँच, संक्षेप में उत्तर लिखो। यहाँ पर मैंने आपको दो क्वेश्चन दिए हैं, दो प्रश्न दिए हैं। दादी दादी के परिवार में कौन कौन थे, यानी दादी के परिवार में कौन कौन थे? चिंकी चुईया और उसके दो बच्चे चुस्कू मुस्कू, नीलू चिड़िया और उनके दो बच्चे टीनू और मीनू। तो ये आपको अपने शब्दों में लिखना है। प्रश्न क्रमांक दो, चिड़ियों में मातम क्यों छा गया? चिड़ियों में मातम क्यों छा गया? क्योंकि सारी चिड़ियाएं दाना चुगने गई थी और जहां दाना चुगने गई थी वहां बहेलिए ने जाल बिछा कर रखा हुआ था और सारी चिड़ियाएं जाल में फंस चुकी थी, इसलिए सारी चिड़ियाओं में क्या हुआ? मातम छा गया था। हमारा पूरा पाठ समाप्त होता है और मुझे लगता है कि आपको पाठ अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा।